याद रखनी पड़ती है वो ये कि जो संसद्य प्रणाली हमने अपनाई है उसमें जो सब्तागी शक्ती है वो जनता में नहत होती है जनता इसलिए अपने प्रतिनीधियों को चुनती है आज उन्ही चुने हुए प्रतिनीधियों से सरकार बनने जा रही है भारत की और आगमन हो रहा है राश्टवती भवन में देश के नव मिरवाचित पुधान मंत्री श्री नरेंटर मोदी का उनकी कारों का काफिला धीरे राश्टवती भवन के प्रांगन की ओर अग्रसर होता हुआ। पर जोर देती है और यहां पर सब की नजरें इस ओर चिकी हैं इस एतिहासिक समारोह में आप वशिष्ट अतीथियों का आगमन लगातार जारी दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र फारत और सबसे बड़े लोकतंत्र के नवनिर्वाचित प्रधानमंत्री सबसे बड़ी लोकतंत्रिक प्रक्रियास से गुजर कर लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री के तौर पर शबत लेने के लिए पधार रहे हैं राश्ट्रपती भवन के प्रांगन में उत्तर प्रधेश के वारणसी से बतौर सांसद तीसरी बार चुन कराएं हैं देश वासियों का अटूट भरोसा अपार जन समर्थन आत्मिये स्ने हैं और पिछले दस वर्षों में नरेंद्र मोदी ने अपने कुशल और बेहतरीन नेत्रितों से ये दिखाया है कि ये से प्रगती के पत पर उड़ान भर रहा है समाज के कमजोर तब के से लेकर हर वर्ग की आकांग्शाओं को पूरा करने का काम किया है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रितों में भारत सरकार ने एक बार फिर नई उमीद के साथ शब्दों में अब क्या कहें जो उच्छा है आप उनका स्वेम अनुभव करें सबका आभार स्वीकार करते हुए नवने वाचित पुधान मंत्री श्वी नरेंद्र मोदी तीस्वी बार इस देश की बागदोर समभलने के लिए तया यूज़ अबुकरिक ट्रबकर यूज़ खिर करूबिए टॉज़ मोदी भू नरेंद्र नरेंद्र मोदी जोर फिर थे नहींस पुआ तो मोंट म झांव जूज़ घू जूब के लिए मुझाए जूब तो आइन अनुप मोदी नज़ टेसे बार इस बार इस देश कावर श और अब हम सब प्रतीक्षा कर रहे हैं मान्या राश्च्रपती महोदिया के शुभागमन की कुछी देर में वे यहां आएंगी और शपत ग्रहन समारो प्रारम्ब होगा। समारो स्थल पर मान्या राश्च्रपती महोदिया के आगमन पर राश्ची गान बजाया जाएगा। उमीद टिकी है नए भारत का स्रुजन करने वाले देश को अंतरराश्ची स्थर पर चम चमाते हुए सितारे की तरह अंकित करने वाले मानने पर राश्च्रपती महोदिया।